हेलो एवरीवन, राधे राधे सभी को। और सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे और अक्षय तृतीया की तैयारी में बिज़ी होंगे। तो आज के आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अक्षय तृतीया के दिन दीपदान कैसे करें। दीपदान का अपने आप में ही बहुत अधिक महत्व है और अक्षय तृतीया जो तिथि है ये भी पुराणों में बताई गई है कि इस तिथि में किया गया दान, पूजा पाठ, कोई भी धार्मिक कार्य है उसका अक्षय फल मिलता है। मतलब उस जो भी आप धार्मिक कार्य करते हैं उसके जो पुण्य की पुण्य जो है वो उसका कभी क्षय नहीं होता है। तो आज हम देखेंगे कि अक्षय तृतीया पर हमें किस तरह से दीपदान करना होता है। अक्षय तृतीया एक बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है। इस तिथि में आप कोई भी शुभ कार्य, जैसे कि आपके घर में गृह प्रवेश करना हो और कोई भी शादी ब्याह हो और आप कोई भी शुभ कार्य है उस दिन बताया गया है, आप इस दिन कर सकते हैं। इस दिन सोने की खरीदारी भी बहुत अधिक इसका विशेष महत्व है। तो इसे वैसे कहा जाता है गर्मियों का धनतेरस, क्योंकि इस दिन माँ लक्ष्मी की भगवान विष्णु के साथ पूजा की जाती है और माँ विष्णु, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अगर आप दीपदान करते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि का वास हमेशा रहता है, ऐसा माना जाता है। तो दोस्तों, आप कितने दिए आपको जलाने हैं, कब जलाने हैं, वो हम देखेंगे। देखिए, आपको दीपदान कब करना है, पहले तो देख लेते हैं कि दीपदान क्या होता है। तो दिए को जलाना ही दीपदान कहता है, कहलाता है। ये हमारा भगवान के प्रति जो है निवेदन होता है। तो आप दीपदान कहाँ कहाँ करेंगे? तो देखिए, दीपदान आपको पहले तो है कि कब करना है आपको दीपदान, या तो आप सुबह कर सकते हैं या फिर आप शाम के समय गोधूली बेला जो होती है छः से सात बजे का टाइम है, आप उसमें कर सकते हैं। दीपदान में आप कितने दीपक जलाने हैं आपको, तो देखिए दीपदान में आप अपनी श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार अधिक से अधिक कितने भी जला सकते हैं, मतलब कि चौदह, इक्कीस, इक्यावन, लेकिन कम से कम आपको अक्षय तृतीया के दिन सात दिए जरूर जलाने होते हैं, क्योंकि अक्षय तृतीया वैशाख माह में पड़ती है और वैशाख माह इसे माधव मास भी कहा जाता है और माधव मास में दीपदान का बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि ये भगवान विष्णु को सबसे अधिक प्रिय मास होता है। तो इसमें तुलसी पूजन और दीपदान का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। तो आपको अक्षय तृतीया के दिन ज़रूर से इन कम से कम सात दियों का दान करना चाहिए। दीपक आप मिट्टी के या फिर आप कोरे दिए नहीं हैं तो फिर आप आटे से दीपक बना सकते हैं और आप उसका फिर दान करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर घी डालकर गोल बाती ली है। और अगर आपका शक्ति सामर्थ्य है तो आप घी का दीपक जला सकते हैं और नहीं है तो फिर आप तिल के तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कि दिए को हमें कहाँ कहाँ रखना है, दीपदान कहाँ करना है। तो पहला दीपक आपको अपने घर के मंदिर में रखना होता है, क्योंकि ज़्यादातर घरों में क्या होता है, आपका जो ईशान कोण है वही उसमें उसमें दीपदान शुभ माना गया है, तो इसलिए आपको अपने घर के मंदिर में दीपदान करना होता है। दूसरा, वैशाख मास में तुलसी के आ, में दीपदान करने का बहुत अधिक महत्व होता है, आपको तुलसी के क्यारे में दीपदान करना होता है। तीसरा, आप आंवले के वृक्ष के नीचे दीपदान करेंगे, क्योंकि भगवान विष्णु को आंवले का वृक्ष बहुत अधिक प्रिय है, तो इसलिए इसमें आप करेंगे। उसके बाद आप जो भी देव वृक्ष हैं या बरगद का पेड़ मिलता है या पीपल का, इन दोनों में से किसी के नीचे भी आप दीपदान कर सकते हैं। इसके बाद आप दीपक लगाएंगे भगवान विष्णु या लक्ष्मी जी का आपके घर के पास कोई मंदिर हो तो आप वहाँ लगा सकते हैं, और नहीं है तो शिवालय सभी घरों के आसपास होते हैं, तो आप शिवालय में दीपक जला सकते हैं, दीपदान कर सकते हैं। और इसके बाद आप एक दीपक आप अपने घर के मुख्य द्वार में रखेंगे, क्योंकि शाम के समय जिस घर के मुख्य द्वार में घी का दीपक जला होता है तो माँ लक्ष्मी अपने आप ही उस घर में प्रवेश करती हैं। और इसके अलावा लास्ट दीपक जो है, वैसे तो अगर आप नदी वगैरह में स्नान करने जाते हैं तो वहाँ पर कर सकते हैं, नहीं तो आपके घर का जो भी जल स्थान है आप वहाँ पर दीपदान कर सकते हैं। Thank you.